मराठा नेता मनोच जरांगे पाटिल के मुंबई कुछ को लेकर महायूती सरकार के हाथ पाफ फुल गए है मराठा आरक्षन की मांग को लेकर जरांगे अपने काफिले के साथ मुंबई की ओर लगातार बढ़ रहे है जिसमें भारी संख्या में उनके समर तक जुट रहे है उन्होंने अब तक सरकार के ओर से की गई सारी अपिल को ठुकराते हुए कहा कि वे मराठा आरक्षन को लेकर ही दम लेंगे मंगलवार को जरांगे पुने पहुचे वहां उन्होंने साफ किया कि मराठा आरक्षन हासिल करने तक उनकी जंग जारी रहेगी साथ ही मुंबई पहुचने के फैसले को भी अटल्ड बताया है इससे सीएम एकनाशिंदे का सिर्दत बढ़िया है जरांगे अपने मार्च के तहित 24 जनवरी की राथ में लोनावला पहुचेंगे वहां उनके समतकों के लिए एक बड़ा क्यांप बनाया गया है जरांगे अपने समाज के सदस्यों के लिए लोनावला में प्रते घर से 25 चपाती और मुंपली की चट्नी देने की अपिल की है इस तरह लगबग 10 लग चपातिया, चट्नी और 50 टैंकर पानी की विवस्था की गई है वहां अस्ताई शोचाले बनाने की भी तैयारी चल रही है मार्च के छटे दिंग जरांगे 25 जनवरी को सुबा 8 बचे लोनावला से अपने समतकों के साथ पन्वेल के लिए रवाना होंगे भंडारा कुंद्य जिला वासियों के लिए खुश खबर है अब आपका मन पसंद चैनल BS Crime India News अब आपके केबल नेटवर्क पर जी हाँ अपने केबल नेटवर्क के SN Channel नंबर 13 पर उपलब्द है BS Crime India News पर खेल, राजनिती, क्राइम, साहित्य वा अन्य खबरे प्रकाशित की जाती है हमारे साथ जूटने के लिए तथा हमारे चैनल में खबरे विज्यापन आदि के लिए संपर्क करे 8669151757 पर